माइफर्स टिपिस सॉफ्ट पिंक लिप्स सुबह उठने पर आपके लिप्स सॉफ्ट और नैच्रल लगें इसके लिए सबसे पहले आप अपने लिप्स को टूथब्रिश से एक्सफोलियेट करें फिर उसके बाद घी और कोकोनट ओल का मिक्सचर लगाएं इसे बनाने के ल इसको exfoliate करें के बाद इस लिप ओयल को रात में सोने से पहले लगाएं माइ सेकंड टेप इस सॉफ्र स्मूथ फीट शावर लेते वक्त अपने लेक्स को प्यूमिक स्टों से एक्सपोलियेट करें फिर उस पर फुट क्रीम से मसाज करें फिर सॉक्स पहन कर राद बार के लिए इसे ऐसे छोड़ दें आप अपने खुद की फुट क्रीम बना सकती है इसके लिए सबसे पहले आपको शी बटर को दो बार बॉल करके मेल्क करना होगा फिर उसमें कुछ प और क्रीमी ना हो जाए फिर उसे जार में डाल दें फिर इसे रोज रात को सोने से पहले अपने पैरों में अपने पैरों पर लगाए माई थर्द टिप इस डार्क सर्कल आइपेड यूज पटेटो अलांग विद कॉफी तो गेट रिड ओफ डार्क सर्कल और फाइन लाइ यूज करें इसके आइपेड बना लें पटेटो के यूज से डार्क सर्कल कम होते हैं और स्किन ड्राइट लगती है इसे बनाने के लिए चार टेबल स्पून पटेटो जूस में आधा टेबल स्पून इंस्टेंट कॉफी लें एक बाउल में पटेटो जूस और कॉफी को एड़ करें फिर उसे mix करें फिर सोड़ी से cotton लेकर उसमें डिप करें और उसे आइस के नीचे 15 मिन के लिए लगाएं फिर 15 मिन बाद उसे remove कर लें और अपनी आइस को wash ना करें यह आप सोने से पहले करें Now my fourth tip is longer eyelashes, इसके लिए coconut oil और castor oil को एक bowl मिल लें, फिर एक साफ mascara wand से उस oil को अपने eyelashes पर लगाएं, इससे आपके eyelashes थिकर और longer लगेंगे Now my fifth tip is longer nails, इसके लिए bee wax को दो बार boil करें और उसमें डेट चमच olive oil mix करें, फिर उसे बेट पर जाने से पहले अपने nails और hands पर थोड़ा सा लिकर लगाएं, इससे आपके nails बढ़ेंगे और आपके hands smooth हो जाएंगे Now, sixth one is thicker eyebrows, अपने eyebrow की regrowth के लिए और उन्हें थिक बनाने के लिए और उन्हें थिक बनाने के लिए रात में gel का इस्तेमाल करें इस जेल को बनाने के लिए एक कप flax seeds को थोड़े से पानी में boil करें, जेल बनाने के लिए उसमें एक चमच caster oil मिलाएं, ये जेल रात को सोने से पहले इस्तेमाल करें, इससे eyebrow की growth बढ़ेगी Now, seventh one is longer thicker hair, सोने से पहले अपने hairs को black caster oil से मसाज करें, या फिर hair sleeping mask बनाकर उससे मसाज करें, इसके लिए fenugreek powder को पानी में mix करें, और 10 minute low flame पर gas पर पकाएं, फिर उसे चान लें, आप उसे तभी इस्तेमाल कर सकते हैं, जब वो गरम होता है, इसी लगा कर एक बन बना ले, मतलब एक जूरा बना ले, तब सोएं, इसमें आप लेवेंडर oil की कुछ बूंदे भी डाल सकते हैं, फिर अपने hairs को morning में wash कर लें, My eighth tip is clean acne and scars, to treat skin problems, overnight use aloe vera, aloe vera आपकी skin को overnight में repair करता है, और इसका रोज इस्तेमाल करने पर ये acne सही करता है, और scars को lighten करता है, इसका इस्तेमाल करने के लिए एक बाउल में aloe vera gel लें, और देख लें कि उसमें कोई lumps ना हो, उसमें cinnamon essential oil और tea tree oil मिलाएं, अब उस gel को अच्छे से mix करें, और उसे एक tight container में store करके रखें, उससे आप अपनी skin पर cleansing के बाद मसाज करें और उसे overnight छोड़ दें, नाव tip number nine is erase wrinkles, rose hip oil, लेवंडर oil की पांची बूंदे mix करें, फिर इससे बेट पर जाने से पहले मसाज करें, इससे fine lines और wrinkles दूर हो जाएंगे, तो यह थी मेरी कुछ overnight beauty tips, मैं आशा करते हैं कि आप सभी को यह tips पसंद आएंगे, धन्यवाल,